नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, मैं हूं श्रेया आपके साथ। एक बार फिर से भारत और पाकिस्तान में 370 आर्टिकल को लेकर कहर मच गया है। जी हम आपको बता दें कि अमित शाह का रक्षा मंत्री जो थे पाकिस्तान, उस पर अमित शाह ने ऐसा बयान दिया और उन्होंने वो काफी ज्यादा गुस्से में नजर आए। साथ ही साथ रक्षा मंत्री जो थे पाकिस्तान के, उन्होंने कहा कि वो 370 आर्टिकल के मामले में वो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है। इस पर अमित शाह ने कांग्रेस पर जमकर प्रहार किया और सीधे-सीधे बोला कि अब कांग्रेस जो है वो ना सिर्फ देश विरोधी नीतियां करती है, बयानबाजी करती है, अब साथ ही साथ उनका जो प्लान है वो एक्सपोज हो गया है। क्या कुछ है बातें इस खबरों में, आप आइए आपके बीच साझा करते हैं, बने रहिए हमारे साथ। पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ ने आर्टिकल 370 को लेकर बयान दिया। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 का बहाली पर पाकिस्तान कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है। भाजपा ने पाकिस्तान के रक्षा मंत्री के बयान को लेकर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन पर हमला बोला। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि पाकिस्तान की रक्षा का आर्टिकल 370 और 35 ए पर कांग्रेस और जेकेएनसी का समर्थन के बाद ने एक बार फिर से कांग्रेस को एक्सपोज कर दिया है। इस बयान में पुनः ये स्पष्ट कर दिया जाता है कि कांग्रेस और पाकिस्तान के इरादे भी एक हैं और एजेंडा भी। पिछले कुछ वर्षों में राहुल गांधी देशवासियों की भावनाओं को आहत पहुंचाते हुए एक भारत विरोधी ताकतों के साथ खड़े रहे हैं। अमित शाह ने आगे कहा कि एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगते हो या भारतीय सेना के बारे में आपत्तिजनक बातें करना हो, राहुल गांधी की कांग्रेस पार्टी और पाकिस्तान के सुर हमेशा एक रहे हैं और कांग्रेस का हाथ हमेशा देशवासियों शक्तियों के साथ रहा है। लेकिन कांग्रेस पार्टी और पाकिस्तान का ये भूल जाता है कि केंद्र में मोदी सरकार है और इसलिए कश्मीर ना तो आर्टिकल 370 वापस आने वाला है और ना ही आतंकवाद। दरअसल पाकिस्तान के जियो न्यूज़ पर हामिद मीर ने कैपिटल टॉक पर पाक के राष्ट्र मंत्री ख्वाजा आसिफ को पहुंचे थे। वहां जहां पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि क्या जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 और 35 ए की बहाली पर पाकिस्तान और नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस गठबंधन एकमत है, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल, यहां तक कि हमारी मांग भी यही है। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन के अनुच्छेद 370 और 35 ए में बहाल करने के मुद्दे पर पाकिस्तान ने उनके साथ दिखाया हामी। तो जैसा कि आपने इस खबर में सुना कि किस तरीके से अमित शाह ने सीधे-सीधे मुद्दे पर बात किया है, ना सिर्फ तंज कसा है बल्कि इल्जाम लगाया है कि वो जिस कांग्रेस आए दिन जिस तरीके से आपत्तिजनक बातें करता है, देश विरोधी बातें करता है और अब तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच जानते हुए भी किस तरीके से हालात हैं, कांग्रेस जो है वो ऐसे काम कर रहा है जिस पर पाकिस्तान के रक्षा मंत्री उसके साथ हामी भर रहे हैं। कांग्रेस के साथ हामी भरे, चाहे वो 370 आर्टिकल को लेकर हो या फिर 35 ए को लेकर हो। इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ऐसे ही तमाम न्यूज और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें ek news 24। अगर आप हमें YouTube पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, हमारे YouTube चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें और फॉलो करें। धन्यवाद।